हेलो नमस्ते दोस्तों और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं भरत कुमार और आप सभी का स्वागत है me and my YouTube class के अंतर्गत। आज समझने वाले हैं BA3rdyear के लिए पेपर टू है और टू लोक प्रशासन, बिल्कुल लोक प्रशासन के अंतर्गत अपने लोक प्रशासन में निर्णय निर्माण को लेकर पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये अपना सेकंड पार्ट और इसमें हम समझ रहे हैं कि एक अच्छा निर्णय कैसा होना चाहिए और इसके बाद हम समझेंगे कि निर्णय प्रक्रिया के अंतर्गत हरबर्ट साइमन के क्या विचार हैं। बिल्कुल ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट, हरबर्ट साइमन के अनुसार निर्णय प्रक्रिया के बारे में समझाइए, ऐसा प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकता है। तो फिलहाल मैंने जो अभी आपके सामने बोर्ड पे लिखा है इसको आपको समझा देते हैं। देखिए, एक अच्छा निर्णय लेने के क्या आधार होने चाहिए, यानी डिसीजन। हम एक बेहतर डिसीजन लेते हैं तो किस चीज़ को आधार बना के डिसीजन लें, क्योंकि हम कोई भी काम करते किसी भी किसी न किसी बेस पर काम करते, तो हम कोई भी डिसीजन लेते तो हमारे पास कुछ लॉजिक आधार होने चाहिए। तो वैसे ही एक बेहतर डिसीजन के लिए, एक बेहतर निर्णय के लिए क्या आधार को ध्यान में रखा जाए, तो सबसे पहला है आर्थिक आधार। बिल्कुल, हम जब निर्णय लेते हैं, हम कोई डिसीजन लेते हैं या कोई आ, करने वाले होते हैं, तो हमारा जब निर्णय लेना होता है तो उससे पहले हमें ये सोचना होता है कि हमारा निर्णय कितना इकोनॉमिकल है। ऐसा ना हो कि हम कोई डिसीजन ले लें और जो आर्थिक दृष्टिकोण में देखें तो फालतू निकल जाए, यानी आ, समय और पैसा दोनों ही फालतू निकले, ऐसा निर्णय नहीं होना चाहिए। हम यही बात करते हैं कि प्रशासन की अगर बात करें तो प्रशासन में प्रत्येक कार्य, प्रत्येक कार्य है वो मितव्ययता से हो, यानी कम समय कम पैसे में वो कार्य हो और ऐसा कार्य और ऐसे कार्य के ध्यान में रखते हुए डिसीजन लेना चाहिए। तो यानी आर्थिक आधार को ध्यान में रखना चाहिए। दूसरा है वैधानिक आधार। वैधानिक का मतलब है कि हम कुछ भी अगर प्रशासन की बात करें कि प्रशासन में जो निर्णय लिए जा रहे हैं, प्रशासन में जो निर्णय लिए जा रहे हैं वह उस प्रशासन की सीमाओं के अंतर्गत होते हैं। जैसे मान लीजिए कहते ना कि उतनी उतने ही पाँव पछारिए जितनी चादर लंबी हो, तो वही बात यहाँ पे भी है कि जितनी सीमा तक आपको कानूनी वैधानिक सीमा है, यानी एक बाउंड्री लाइन प्राप्त है, उसी सीमा तक आप नियमों का निर्धारण कर सकते हैं। तो यहाँ पर बात ये आती है कि जब भी नियम आ, लेते हैं, या नियम लेने का मतलब है कोई निर्णय का निर्माण करते, कोई भी निर्णय लेते हैं, जो हम निर्णय लेते हैं तो उससे पहले हमें उस नियमों की वैधानिक सीमा पता होनी चाहिए। हमें उस निर्णयों की ये सीमा पता होनी चाहिए कि कोई निर्णय कहाँ तक प्रभावित होता है। ऐसा नहीं कि हम कोई डिसीजन ले लें और वह हद से बाहर निकल जाए, नहीं, हमें कानूनी सीमा में रहते हुए उस निर्णय को लेना है। जैसे एक प्रशासन, एक ऑफिस के अंदर जो भी निर्णय लिए जाते हैं वो उन ऑफिस के दरमियान उन अंतर्गत आने वाले अधिकारियों के अंतर्गत ही वो निर्णय काम में आते हैं, तो वो वैधानिक हो गए। क्या हो गए कि निर्णय भी वैधानिकता के आधार पर होना चाहिए, कानूनी आधार पर होना चाहिए।
सामाजिक। एक अच्छा निर्णय वही निर्णय होता है जो सामाजिक आधार को ध्यान में रखकर लिया जाता है। अब सर कहेंगे कि सामाजिक आधार क्या होता है, तो सामाजिक आधार का मतलब एक समाज हित में लिया गया निर्णय। जैसे जो भी प्रशासन जो होता है वो जन सेवक जनहित में काम करता है, तो उसके वो निर्णय होते हैं वो समाज के लिए होते हैं। तो जब भी निर्णय लिए जाते हैं तो ये देखा जाता है कि निर्णय समाज के किस हिस्से के और किस वर्ग को फ़ायदा पहुंचाने वाला है। निर्णय ऐसे नहीं हो जो समाज से संपर्क ही नहीं रखने हो। तो जो भी निर्णय लिए जाते हैं एज ए प्रशासन के तौर पे, तो वो सामाजिक सीमा का ध्यान रखा जाता है, यानी सामाजिक आधार देखा जाता है। नैतिक, बिल्कुल। अब यहाँ पर ये बात आती है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि जो भी प्रशासन के अंदर निर्णय लिए जाते हैं वह न तो ज़्यादा आर्थिक होने चाहिए, न ज़्यादा सामाजिक होने चाहिए, उसमें नैतिकता होनी चाहिए। एक व्यक्तित्व के विकास के लिए जो चीज़ें मायने रखती है वो नैतिकता है। तो जब प्रशासन एज निर्णय प्रक्रिया में भाग लेता है तो वो नैतिकता का ध्यान रखता है कि हमारे जो निर्णय हो वह नैतिकता के आधार पर हो, ऐसा नहीं कि मानवीयताओं का मूल्यों का उल्लंघन करें, ऐसे निर्णय भी नहीं लिए जाने चाहिए। फिफ्थ नंबर देखें, फिफ्थ नंबर क्या कि अच्छे निर्णय वही निर्णय है जो अधिकार और स्वीकृति पर आधारित हो। मान लीजिए मैं एज ए गवर्नमेंट ऑफिसर हूँ, तो मुझे मेरे प्रशासन, मेरे सिस्टम, मेरे ऑफिस को चलाना है, तो मैं निर्णय लूँगा तो निर्णय वही लूँगा जो मेरे अधिकार में है। ऐसा नहीं कि मेरे तो मेरे अधिकार में नहीं, उससे भी बड़ा निर्णय मैं लेता हूँ, तो वो निर्णय सफल नहीं होता। अच्छा निर्णय वही होता है जो एक अधिकारी, एक प्रशासन अपने अधिकार के अंतर्गत रहते हुए लेता है। तो एक अधिकार के अंतर्गत रहते हुए लेना है और उस निर्णय को वहाँ के स्वाभाविक जो कार्यवाहक प्रशासक है उनकी स्वीकृति मिलनी चाहिए। तो निर्णय बढ़िया वही होता है जो अधिकार क्षेत्र में लिया गया हो और सहमति पर आधारित होता है। इसके अलावा निर्णय होते हैं वो उद्देश्यात्मक होते हैं। क्या होते हैं? उद्देश्यात्मक। बिल्कुल, आप जो भी काम करते हैं किसी न किसी उद्देश्य के पर्पज में करते हैं ना, तो वही बात हम भी यहाँ पे कह रहे हैं कि जो निर्णय होते हैं वो किस आधार पे लिए जाते हैं, किसी न किसी बेस पे लिए जाते हैं। जैसे हम यहाँ पे बताऊं कि प्रत्येक निर्णय के पीछे कोई उद्देश्य छिपा होता है। क्या छुपा होता है? कोई उद्देश्य छुपा होता है। जैसे आप ने ये डिसीजन लिया कि आप मेरा ही चैनल देखेंगे, क्यों देखेंगे? क्योंकि आपका कोई उद्देश्य था जो यहाँ पर पूरा हो रहा है। तो बिल्कुल यहाँ पर भी यही बात हो रही है कि जो निर्णय लिए जाते हैं वो इसके पीछे कुछ ना कुछ उद्देश्य होते हैं, और ये उद्देश्य अगर उस निर्णय से मेल खाते हैं तो, तो वो उद्देश्य और वो निर्णय लिया गया बिल्कुल सही है। लेकिन अगर ऐसे निर्णय लिए गए जो समाज के मूल्यों के हित के अकॉर्डिंग नहीं है या समाज के मूल्यों के अकॉर्डिंग निर्णय काम नहीं आ रहे, तो वो निर्णय कोई मतलब के नहीं। तो निर्णय उद्देश्यपूर्ण होने चाहिए, तभी निर्णय निर्णय कहलाएंगे। और ये आप तो पता है, निर्णय तभी कारगर होते हैं जब उचित समय पे लिए जाते हैं। कहते हैं ना, आग लगी है और उस समय हम सोचते हैं कि हमें क्या करना है। उस समय सोचते हैं कि बाल्टी से पानी डालें या पूरी पाइप, मोटर की पाइप लगा दें उस आग बुझाने के लिए। तो उस समय निर्णय तुरंत लेना होता है, यानी निर्णय लेते समय समय भी इम्पोर्टेंट होता है और समय एक ऐसी चीज़, एक ऐसी वस्तु है जो हमारे निर्णय को काफ़ी हद तक प्रभावित करती है। तो अच्छा निर्णय वही होता है जो समय रहते लिया गया हो, उचित समय पे। ओके, नेक्स्ट बात आती है पूर्णता। निर्णय है वो आधे अधूरे नहीं होने चाहिए, क्योंकि हमारा कोई भी निर्णय वो तभी सफल होता है जब पूरी तरह से हम उसके ऊपर सोचें, विस्तार से डिस-, डिस्कस करें और ये देखा जाए कि निर्णय कितने लोगों को और किस हद तक समाज को प्रभावित करेगा। इन सभी चीज़ों को हम देख के निर्णय लेते हैं तो ये पूर्णता कहलाती है। क्या कहलाती है? पूर्णता। फिर ये व्यवहारिकता, बिल्कुल आज के जो निर्णय हैं या लोक प्रशासन में जो भी निर्णय लिए जाते हैं वो व्यवहारिकता को ध्यान में रख के लिए जाते हैं। ऐसा नहीं एज अ सिद्धांत रूप में मैंने ये कर लिया वो कर लिया, लेकिन हकीकत में ये निर्णय कोई काम के नहीं, तो वो निर्णय निर्णय नहीं होते। निर्णय वही सफल होते हैं जो व्यवहारिकता पर आधारित हो, जो आम लोगों के प्रशासन के हित में काम आए, वही निर्णय, वही डिसीजन यूजफुल कहलाते हैं। नेक्स्ट बात आती है बुद्धिमत्ता। निर्णय लेते समय बुद्धिमत्ता, तो बिल्कुल ये तो एक, मतलब ये कहने की जरूरत नहीं है कि निर्णय तभी सफल होते हैं जब उसमें कुछ मेंटल एबिलिटी शामिल हो। मेंटल एबिलिटी मतलब सोच समझकर विवेक के साथ निर्णय लेना, जिसमें तथ्यों का समावेश हो। क्या हो? तथ्य यानी फैक्ट, तथ्यों और मूल्यों को महत्व दिया जाए, यानी बुद्धिमत्ता का निर्णय लिया ही सफल होता है। और वस्तुगतता होनी चाहिए। निर्णय है वह एक सटीक बैठे निर्णय, ऐसा नहीं उस निर्णयों के संबंध में ही कंफ्यूजन हो जाए कि हमने क्या निर्णय लिया उसकी व्याख्या करनी पड़े, तो वो निर्णय निर्णय नहीं होते। निर्णय वो होते हैं जो सटीक और निश्चितता पर अभिव्यक्त हो, वो निर्णय कहलाते हैं निर्णय की प्रक्रिया को प्रभावशाली बनाने के लिए। तो अच्छे निर्णय के ये आधार होते हैं। एक अच्छा निर्णय तभी अच्छा कहलाता है जब इन वजह पर बनता है। अब बात करते हैं हरबर्ट साइमन और निर्णय प्रक्रिया। देखिए ये मुझे लग रहा है आपके एग्जाम को लेकर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हरबर्ट साइमन के अकॉर्डिंग निर्णय प्रक्रिया के बारे में बताइए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसके संबंध में आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि खुद हरबर्ट साइमन ने अपने लोक प्रशासन के इस टॉपिक के अंदर काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें बताई हैं। और जैसा कि 1978 के अगर हरबर्ट साइमन के योगदान को देखें तो काफ़ी योग यूजफुल चीज़ें इन्होंने अपने बताई है। और इन्होंने प्रबंध विज्ञान के क्षेत्र में भी काफ़ी यूजफुल अपने चीज़ें हैं जो लोक प्रशासन के दौरान जोड़ी गई है। अब इनकी अगर मैं बात करूँ लोक प्रशासन के अंतर्गत तो इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, उस पुस्तक का मैं यहाँ पे जरूर जिक्र करूंगा और ध्यान रखिएगा ये पुस्तक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर। एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर तो ये एक ऐसी इंपॉर्टेंट पुस्तक है जो हरबर्ट साइमन के विचारों को बताती है, हरबर्ट साइमन के विचारों को बताती है। और इसके अंतर्गत हरबर्ट साइमन ने मानव के व्यवहार के बारे में बताया है, प्रशासन एवं मानव व्यवहार। यानी हरबर्ट साइमन ज़्यादा व्यवहारिकता का आभास कराते हैं और उन्होंने निर्णय प्रक्रिया में भी ये कहा है कि मानव के व्यवहार को प्राथमिकता दी जानी चाहिए। तो एग्जाम में आ सकता है कि हरबर्ट साइमन ने निर्णय प्रक्रिया के संबंध में जो भी विचार दिए हैं वो उसकी किस बुक से प्रभावित हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव बिहेवियर के, ठीक है ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि आ सकता है। यानी इसके अंतर्गत इन्होंने मानव व्यवहार को इंपॉर्टेंस दिए कि निर्णय प्रक्रिया में मानव व्यवहार काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, मानव के व्यवहार से प्रभावित ही निर्णय लिए जाते हैं। क्योंकि देखिए प्रशासन, प्रशासन में होते कौन है, लोग, लोग ही तो प्रशासन को चलाते हैं। किसके लिए चलाते हैं, लोगों के लिए। तो वो प्रशासन में मानव के व्यवहार को हरबर्ट साइमन ने एक प्रायोरिटी दी है। और इस तरह से अगर देखा जाए तो हर्बर्ट ने प्रशासन के लिए एक शब्द दिया है कि प्रशासन क्या है, कार्य करने की कला। प्रशासन क्या है, तो हर्बर्ट ने कहा है कार्य करने की कला। तो बस यही है, कार्य करने की कला है प्रशासन। और ये कला किसके अंदर होगी, मानव के अंदर। तब इस कला को करने के लिए मानव के व्यवहार को जानना तो बहुत जरूरी होता है। तो अब हम बात करते हैं आगे कि निर्णय प्रक्रिया के संबंध में किस तरह से हरबर्ट साइमन ने मानव व्यवहार को प्रायोरिटी दी है या बताया है। तो जैसा कि मैं आपको बताऊं तो निर्णय लेना चयन की एक प्रक्रिया है। निर्णय जब हम लेते हैं, हम बात करते हैं कि हमें कोई भी निर्णय लेना है, हरबर्ट साइमन कह रहा है जो निर्णय लेना है तो इसका मतलब क्या है, ये भी एक चयन की कला है। क्या है, चयन की कला है। यानी हमें बहुत सारी चीज़ों में से कोई डिसीजन लेना है तो यानी हमें चयन पता होना चाहिए कि कौन सी चीज़ है उसका हम चयन करें। तो ये एक आर्ट है। हरबर्ट साइमन कह रहा है कि निर्णय लेना भी एक चयन कला है और ये कला हमारे में मानव व्यवहार को ध्यान में रखकर की जाती है। इस तरह से <clears throat> निर्णय लेना चयन की वह प्रक्रिया है जिस पर कार्रवाई आधारित होती है। साइमन ने इस ओर ध्यान दिलाया है कि इस आयाम को भली प्रकार समझने के अभाव में प्रशासन का अधिकांश रूप से अपरिहार्य योगदान रहता है। और जब हम बात करें कि व्यवहारवादी उपागम के अंतर्गत यानी व्यवहारवादी जो नजरिया है उस ओर देखा जाए तो कार्रवाई पूर्व हमें कोई भी निर्णय लेने से पूर्व उस प्रक्रिया को समझना होता है। हम निर्णय लेने से पहले काफ़ी चीज़ों के बारे में सोचते हैं और फिर निर्णय लेते हैं। तो इसका मतलब है कि निर्णय लेने की प्रक्रिया ही हमारे लिए सही डिसीजन साबित करती है। तो निर्णय लेने के लिए हमें उसके बारे में चिंतन मनन करना है और चिंतन मनन के लिए मानव व्यवहार को जानना जरूरी होता है। तो इसी तरह से बात करें तो साइमन ने इस बात पर बल दिया है कि निर्णय से मतलब क्या है। साइमन ने कहा है कि निर्णय क्या है, कला है। अब बात करें कि निर्णय को और क्या समझा जाए, यानी हम ये बात करें कि निर्णय क्या है या निर्णय का अभिप्राय क्या है। निर्णय का क्या अभिप्राय है, निर्णय का मतलब क्या होता है। तो निर्णय का मतलब होता है तथ्यों एवं मूल्यों, मतलब फैक्ट और वैल्यूज, फैक्ट और वैल्यूज का उचित योग है। समझ में आ गया? हरबर्ट साइमन ने कहा है कि निर्णय का मतलब होता है तथ्य और मूल्यों का योग, फैक्ट और वैल्यू। हमें किसी भी चीज़ को फैक्ट यानी कहते हैं ना, ये फैक्ट के देखो, इसका सब फैक्ट पता करो कि क्या वास्तव में ये उचित है, फिर क्या ये निर्णय हमारे लिए यूजफुल है। तो निर्णय वही निर्णय होता है जिसके अंदर तथ्यों और मूल्यों का समावेश हो, तथ्यों और मूल्यों का समावेश हो। तो हरबर्ट साइमन ने भी यही कहा है कि निर्णय वही है जिसके अंतर्गत तथ्य और मूल्यों का व्यवस्थित रूप में विश्लेषण और योग होता है। मतलब देखिए, देखिए आप यहाँ पे कंफ्यूज होने वाली बात नहीं, सिंपल थिंग्स है कि हम कोई भी निर्णय लेते हैं तो उसके फैक्ट के बारे में सोचते हैं। फैक्ट के बारे में सोचने के बाद ये देखते हैं कि ये निर्णय हमारे लिए क्या फायदेमंद होगा, यानी फैक्ट और वैल्यू, तथ्य और मूल्य, इन दोनों का जो योग है वही निर्णय कहलाता है। और निर्णय लेना एक कला है। ये बात कौन कह रहा है? ये बात हरबर्ट साइमन कह रहा है। समझ में आ रही है आपको बातें? तो इस तरह से साइमन के अनुसार प्रत्येक निर्णय अनेक तथ्यों और एक या एक से अधिक वक्तव्य, एक, एक से अधिक मूल्यों का परिणाम होता है। तो निर्णय क्या होते हैं? निर्णय तथ्य और मूल्यों का ही योग होता है और इन्हीं के मद्देनजर निर्णय लिए जाते हैं। तो साइमन के अनुसार निर्णय लेने की आवश्यकता उस समय उत्पन्न होती है जब व्यक्ति के पास कार्य करने के लिए बहुत से विकल्प होते हैं। अब निर्णय कब लिए जाते हैं? जब हम कार्य करना हो, कार्य करना हो एवं विभिन्न विकल्प हो तब निर्णय लेते हैं। निर्णय तभी लिए जाते हैं जब कोई कार्य करना हो। हम देखो, हम मैं कोई भी, आप मान लीजिए आप कोई डिसीजन क्यों करते हैं, क्योंकि आपको कोई काम करना है तभी तो करते हैं। और उस समय डिसीजन कार्य करने के लिए लिए जाते हैं, उस समय आपको पता होगा क्योंकि आपके पास उस समय काफ़ी ऑप्शंस होते हैं। तो ये हरबर्ट साइमन कह रहा है कि निर्णय क्यों करना होता है, क्योंकि हमें कोई कार्य करना है और किसी बहुत सारे विकल्प में से कुछ ही उचित विकल्प का हमें चयन करना होता है। तो ये हमारे निर्णय को बताता है। और इसी के बारे में कहा गया है कि व्यक्ति उन विकल्पों में से चटनी कर कर सबसे बेहतर ऑप्शन, सबसे उचित विकल्प का चयन करता है, वही निर्णय कहलाता है। क्या कहलाता है? निर्णय कहलाता है। तो ये बात हरबर्ट साइमन की काफ़ी यूजफुल हो रही है कि निर्णय हमें कोई कार्य करने के लिए करने होते हैं और निर्णय तभी पूर्ण होता है जब हम बहुत सी चीज़ों में से एक इम्पोर्टेंट टॉपिक, एक इम्पोर्टेंट विकल्प का चयन करते हैं। समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते हैं तो हरबर्ट साइमन कह रहा है कि निर्णय निर्माण जो प्रक्रिया है वह विवेकता पर आधारित होती है। फिर बात करें कि निर्णय किस पर आधारित होता है, निर्णय किस पर आधारित होता है? तार्किकता पर, यानी तर्क। मतलब जैसे मैं भी यह कहता रहता हूँ कि कोई भी अगर आप कोई कार्य कर रहे हैं तो उससे पहले सोच समझ के करना, यानी तर्क वितर्क करना, मतलब रीजनिंग। तो हम निर्णय लेने से पहले हमें उसके ऊपर रीजनिंग करनी होगी, निर्णय लेने से पहले उसके ऊपर तर्कशीलता से सोचना होगा। तो इस तरह से हरबर्ट साइमन ने भी यही कहा है कि मूल्यों की किसी प्रणाली के संदर्भ में हम वरीयता प्राप्त व्यवहार का ऐसा विकल्प उपलब्ध करवाते हैं जो हमारे परिणाम को उचित दर्शाता है। तो यहाँ पर जाकर एक चीज़ तो क्लियर हो जाती है कि हरबर्ट साइमन ने निर्णय के ऊपर काफ़ी गहराई से काफ़ी अच्छी चीज़ें हमारे सामने रखी है। और साइमन का कहना है कि निर्णय के तथ्यात्मक पक्ष में प्रबंध का निर्देशन कार्यात्मकता की कसौटी पर होना चाहिए। मतलब, मतलब यहाँ पे है कि सीमित साधनों में उचित, उच्चतम परिणाम प्राप्त करना। निर्णय लेते समय हमें अपने साधनों का ध्यान रखना चाहिए। हम निर्णय लेते हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे पास कितने साधन हैं और उस साधन को हम कैसे मैनेज करें, यानी एज ए मैनेजमेंट के रूप में हम निर्णय लेने से पहले हमारे पास पर्याप्त साधन और उसका प्रबंध दोनों को ध्यान में रख के निर्णय लें। तो ऐसे जो निर्णय हैं वह एक उचित परिणाम भी देते हैं, एक सही रिजल्ट देते हैं और दो समान लागत विकल्पों में से उचित विकल्प का हमें चयन करना होता है। अब बात करते हैं कि साइमन ने निर्णय के बारे में कहा है कि निर्णय है वो, आ, अलग निर्णय में हम अंतर कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे मैं आपको समझा रहा हूँ। हरबर्ट साइमन ने निर्णय के बारे में दो प्रकार से बात बताई है कि निर्णय दो तरह के होते हैं, संयोजित निर्णय और असंयोजित निर्णय। हरबर्ट साइमन ने निर्णय में फ़र्क किया है कि निर्णय दो टाइप के होते हैं, संयोजित निर्णय कहलाते हैं और एक कहलाते हैं असंयोजित निर्णय। अब आप कहेंगे सर इसमें क्या फ़र्क है, तो देखिए सिंपल सी थिंग है कि संयोजित निर्णय वे निर्णय हैं जो दोहराने की जरूरत नहीं होती, यानी एक ही समय पर हमें पता है कि हम ये निर्णय लेंगे, ये हमारे बहुत से कामों के लिए ये निर्णय काम आएगा, तो हमें बार-बार निर्णय लेने की जरूरत नहीं है। एक बार ये निर्णय लिया गया और बहुत से काम इस निर्णय के द्वारा हो जाते हैं, ऐसे निर्णय कहलाते हैं संयोजित निर्णय। और ऐसे निर्णय के लिए निश्चित प्रक्रिया बनाई जाती है और प्रत्येक निर्णय पर अलग से विचार करने की जरूरत नहीं होती है, ये कहलाते हैं संयोजित निर्णय। अब असंयोजित निर्णय के बारे में देखिए, असंयोजित निर्णय वो निर्णय होते हैं जिसके बारे में पहले से हमें न तो कोई उपलब्ध सामग्री होती है और न उस पर कोई मसला अलग से करना होता है, न उस पर अलग से विचार करना होता है, क्योंकि हर परिस्थिति में अलग-अलग विचार, अलग-अलग निर्णय लेने होते हैं। तो ऐसे निर्णयों के लिए हमें कोई पहले से ही पुख्ता प्ला-, प्ला-, प्लानिंग बनाने की जरूरत नहीं होती है, या हम ये भी कह सकते हैं कि ये वे निर्णय हैं जो समय और परिस्थिति के अकॉर्डिंग बदलते रहते हैं और, अ, एक निर्णय का एक कार्य का दूसरे कार्य के सम-, संबंध में कोई संबंध नहीं होता है, यानी दो काम करने दोनों का उसमें कोई संबंध नहीं है, तो एक निर्णय दोनों के लिए काम नहीं आता है, तो ऐसे निर्णय असंयोजित निर्णय कहलाते हैं। तो क्या ये चीज़ आपको समझ में आई? हरबर्ट साइमन ने निर्णय के बारे में काफ़ी चीज़ें बताई, जो मैंने यहाँ पे आपको राउंड में शॉर्ट में ट्रिक से बताना चाहें, यही निर्णय का महत्वपूर्ण मॉडल है। और हरबर्ट साइमन ने जो निर्णय दिए हैं ना, अगर आपको मैं समझाया इस अकॉर्डिंग देखें तो इनके जो ये निर्णय हैं वह काफ़ी उपयोगी निर्णय है, उपयोगी एवं कहने का मतलब है कि हरबर्ट साइमन ने निर्णय के बारे में जो भी विचार दिए हैं वह काफ़ी उपयोगी है और यथार्थवादिता पर आधारित है। मतलब ऐसा नहीं कि ऐसा किसी ने सिद्धांत रूप में सिर्फ बात कही, हकीकत में ये बात व्यवहारिक में लागू नहीं होती, नहीं। हरबर्ट साइमन की ये जो निर्णय के बारे में जो भी विचार है ये काफ़ी यूजफुल है और हकीकत में ये उपयोगी है, ये एक एक्चुअल रियलिटी पर आधारित है, यानी व्यवहारिकता पर आधारित है। इस तरह से देखा जाए तो साइमन का ये मॉडल जो है वो संगठनात्मक जीवन को कठोर कठोर वास्तविकता को अधिक निकट से समझने के लिए बाध्य करता है और निर्णय प्रक्रिया में क्यों, कैसे, किस लिए, किस प्रकार सभी उत्तरों का समाधान भी देता है। तो ये था आज का अपना इम्पोर्टेंट टॉपिक कि निर्णय क्या है, किस निर्णय, अच्छे निर्णय किस पर लिए जाते हैं और हरबर्ट साइमन के अकॉर्डिंग निर्णय प्रक्रिया क्या है। ये आपको कंक्लूजन रूप में मैंने समझा दिया, सारांश ये है। इंपॉर्टेंट क्लास है इसलिए शेयर जरूर कीजिएगा। दोबारा मिलते हैं आपसे महत्वपूर्ण क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर।